नमस्कार दोस्तों, apex classes edutech के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अपनी एट डेज महा मैराथन में आज दूसरा दिन है। डे वन की अपार सफलता में आप सभी के सहयोग और सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इसी ढंग से आप सभी का सहयोग मिलता रहेगा। हम और आप मिलकर इसी ढंग से मेहनत करेंगे और बढ़िया अंक प्राप्त करेंगे। एक खास बात आपसे शेयर करना चाह रहा था, हमारे पास समय कम है, अतः हम आवश्यकता पड़ने पर शाम को भी कभी-कभी क्लास लेंगे, जिसकी सूचना आपको दे दी जाएगी। तो शुरुआत करते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट मैट्रिक्स एवं सारणिक भाग दो से। ये मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है, कैसे कैसे अंक आएंगे मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूं, एक बार फिर कर लेता हूं। 2018 और 2019 में, तो 2018 में जो मैट्रिक्स वाला पार्ट लेसन तीन है उसमें एक नंबर का एक सवाल आया और दो नंबर का एक सवाल आया। सेम इसी ढंग से 2019 में भी एक नंबर का एक सवाल और दो नंबर का एक सवाल आया। सारणिक वाला चैप्टर जो हम आज डिस्कस करेंगे अच्छे से, उसमें सिद्ध करने वाला सवाल तीन नंबर का आया 2018 में और 2019 में भी तीन नंबर का सवाल आया। और लेसन नंबर पांच में एक सवाल एक नंबर का और एक सवाल तीन नंबर का, उसी ढंग से 2019 में भी एक सवाल एक नंबर का और एक सवाल तीन नंबर का। इसी ढंग से हम लोग डिस्कस करते जाएंगे, अच्छे से समझते जाएं। सबसे पहले आता है सारणिकों के अनुप्रयोग। अब सारणिकों के अनुप्रयोग कैसे डिस्कस करें? त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना जिसके शीर्षों के निर्देशांक दिए हों। A x one y one, B x two y two, C x three y three दिए हैं, तो क्षेत्रफल क्या होगा? Half x one y one one, x two y two one, x three y three one. Simple सा उदाहरण लेते हैं। मान लिया मुझे एक त्रिभुज दिया हुआ है जिसके शीर्ष ए पांच कॉमा तीन, B one comma two, C four comma minus one, और मुझे कहा जाए इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। एरिया बराबर हाफ, फॉर्मूला क्या लगाएंगे? X one y one one, x two y two one, x three y three one. तो क्या हो जाएगा? पांच तीन एक, एक दो एक, चार माइनस एक एक। अब इस सारणिक को हल कर लेंगे और मान आ जाएगा, वह त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। ध्यान रखने वाली बात क्या है, मान लिया इसको मैंने सॉल्व किया और संख्या निगेटिव आ गई, तो भी हम क्षेत्रफल को पॉजिटिव ही लिखेंगे, निगेटिव कभी भी नहीं लिखेंगे। अब इससे संबंधित एक बढ़िया प्रश्न आपको करवाता हूं, ध्यान से समझने की कोशिश करें।
जहां हम जनरली गलती कर देते हैं। यदि त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल 35 वर्ग इकाई है तथा शीर्षों के निर्देशांक ए के कोमा चार, बी दो कोमा माइनस छह और सी पांच कोमा चार है तो के का मान ज्ञात कीजिए। क्या गड़बड़ करते हैं, ध्यान से देखें आप। सबसे पहली बात, क्षेत्रफल फॉर्मूला क्या है हमारे पास में, एरिया बराबर half x one y one one, x two y two one, x three y three one. अब क्षेत्रफल अगर पॉजिटिव होता तो भी मैं पॉजिटिव लिखता और निगेटिव होता तो भी निगेटिव लिखता। तो मैं 35 लिखने के बजाय मॉड ऑफ 35 लिखूंगा या प्लस माइनस 35 लिखूंगा। तो यहां क्या होगा, mod of 35 is equal to one by two. अब यहां पर लिख देंगे k four one two minus six one five four one. अब इसको हल करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, प्लस माइनस थर्टी फाइव, टू उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, plus minus seventy, plus minus seventy is equal to. अब सारणिक को हल कर लेते हैं, के इसको छुपाया इसको छुपाया तो minus six minus four, minus six minus four, फिर माइनस का निशान। अब इसकी पंक्ति और स्तंभ को छुपाया तो टू माइनस फाइव, फिर प्लस वन। अब क्या करें, इसको छुपाया इसको छुपाया तो टू फोर जा एट प्लस फाइव सिक्स जा थर्टी, क्या प्राप्त होगा, प्लस माइनस सेवेंटी बराबर minus six minus four means minus ten के माइनस दो में से पांच गए माइनस तीन, माइनस तीन इंटू माइनस चार मीन्स प्लस बारह प्लस थर्टी एट। यहां मुझे समीकरण मिल गया प्लस माइनस सेवेंटी बराबर माइनस टेन के प्लस पचास। अब दो केस आ जाएंगे, केस वन जब मैं पॉजिटिव लूं और केस टू जब मैं नेगेटिव लूं।
दो स्थितियां ले लेता हूं। 70 बराबर माइनस टेन के प्लस पचास, माइनस टेन के को उधर ले लूं, टेन के बराबर पचास माइनस सत्तर, टेन के बराबर माइनस बीस, के बराबर माइनस टू। तो के का एक मान क्या प्राप्त हुआ? माइनस टू। दूसरा मान क्या आ जाएगा? अब मैं निगेटिव ले लूं तो माइनस सेवेंटी बराबर माइनस टेन के प्लस फिफ्टी ले लेता हूं। अब टेन के को इधर लाता हूं, बराबर सेवेंटी प्लस फिफ्टी, तो टेन के बराबर वन ट्वेंटी आ गया। तो के बराबर क्या हो गया? ट्वेल्व आ गया। गड़बड़ क्या करते हैं हम लोग, दूसरा माइनस वाला केस लेते ही नहीं है और स्टूडेंट जल्दबाजी में 35 ही लिख देते हैं, तो केवल के का एक ही मान प्राप्त होगा जिसमें मार्क्स कटने की पूरी पूरी गुंजाइश है। एक बार फिर देख लें, एरिया का फॉर्मूला लगा दिया, प्लस माइनस पैंतीस कर दिया तो पैंतीस दूना सत्तर हो गया, प्लस माइनस सत्तर बराबर दस, ये सॉल्व किया। एक बार पॉजिटिव केस ले लिया, एक बार नेगेटिव केस ले लिया और हमें के के दो मान प्राप्त हो गए, के बराबर माइनस दो, के बराबर बारह। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट देखते हैं, तीन बिंदुओं के संरेख्य होने का प्रतिबंध। तीन बिंदु ए बी सी संरेख्य होंगे तो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल शून्य होगा, तो हम त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल को जीरो कर देंगे। ऐसा करने पर क्या हो जाएगा, x one y one one, x two y two one, x three y three one बराबर जीरो होगा। फिर आता है दो बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करना। माना दो बिंदु ए एक्स वन वाई वन और B x two y two हैं, से गुजरने वाली रेखा पर एक चर बिंदु पी एक्स कोमा वाई है, तो हम कैसे समीकरण ज्ञात कर सकते हैं वो ध्यान से देखें। मान लिया एक रेखा है, एक बिंदु ए, दूसरा बिंदु है B, x one y one, x two y two, और इस रेखा पर एक बिंदु पी एक्स कोमा वाई है। तो ध्यान से देखें पी ए बी संरेखीय है, संरेखीय है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो हो जाएगा। तो half x y one, x one y one one and x two y two one बराबर जीरो। इस प्रकार इस प्रॉपर्टी का उपयोग करके हम दो बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कर सकते हैं। इससे संबंधित एक प्रश्न कर लेते हैं तो हमें अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
बिंदु A two comma three B four comma one को जोड़ने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। ये हो गया ए, ये हो गया बी और यहां मान लिया मैंने पी एक्स कॉमा वाई। तो इस रेखा का समीकरण कैसे ज्ञात करना है देखें ध्यान से। एक्स वाई वन, फिर टू कॉमा थ्री, तो क्या लिख देंगे हम two three one four one one बराबर जीरो। त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो लिख देंगे क्योंकि P, A तथा B संरेखीय हैं। अब तो इस सारणिक को हल करना है और हल करते ही हमें दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का समीकरण प्राप्त हो जाएगा। देखते हैं क्या उत्तर प्राप्त होता है। यहां पर क्या हो जाएगा, x, इसको छुपाया, इसको छुपाया, three minus one minus y, अब क्या हो जाएगा two minus four minus y two minus four plus one, पंक्ति और स्तंभ को छुपाया, टू माइनस ट्वेल्व बराबर जीरो। तो हमें क्या प्राप्त होता है, three minus one means two x, two minus four minus two plus two y minus ten बराबर जीरो, या x प्लस वाई बराबर फाइव। अब ये उत्तर सही है या नहीं जांच कर लेते हैं। अगर ये उत्तर सही है तो ये बिंदु A और B इस रेखा के समीकरण को संतुष्ट करने चाहिए। मान रख देते हैं दो कॉमा तीन, x की जगह दो, y की जगह तीन, तो दो प्लस तीन पांच, पांच बराबर पांच, चार प्लस एक पांच मीन्स मतलब क्लियर है, हमारा उत्तर सही है। अगला भाग देखते हैं, सारणिक की सहायता से समीकरण निकाय का हल ज्ञात करना। जैसे हमने पहले पिछले लेक्चर में किया था आव्यूह सिद्धांत की सहायता से समीकरण निकाय का हल ज्ञात करना, आज हम पढ़ेंगे सारणिकों की सहायता से समीकरण निकाय का हल ज्ञात करना। देखें गौर से, a one x plus b one y plus c one z बराबर d one, a two x plus b two y plus c two z बराबर डी टू और a three x plus b three y plus c three z बराबर डी थ्री एक समीकरण निकाय है। सर्वप्रथम हम लोग क्या ज्ञात करते हैं, डेल्टा ज्ञात करते हैं, और डेल्टा ज्ञात करने के लिए इसके गुणांकों का एक सारणिक बना लेते हैं, a one a two a three b one b two b three c one c two c three. फिर मुझे डेल्टा वन ज्ञात करना है और डेल्टा वन ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, जो अचर part D one D two D three हैं उनको पहले स्तंभ के स्थान पर रख देंगे।
जब मुझे डेल्टा टू ज्ञात करना हो तो क्या करना है, जो दूसरा स्तंभ था डेल्टा में, ये वाला B one B two B three, इसकी जगह क्या रख देंगे, D one D two D three. गौर से देखें, ये रख दिया हमने। इसी प्रकार से अगर मुझे डेल्टा थ्री ज्ञात करना है तो A one, A one A two A three, B one B two B three as it is रहेगा। C one C two C three के स्थान पर रख देंगे D one D two D three. मेरे ख्याल से बात सबको समझ में आ गई होगी। अब ऐसा एक प्रश्न कर लेते हैं तो हमें चीज क्लियर हो जाएगी। ध्यान से समझते जाएं। लेकिन delta one delta two delta three निकालने के बाद कुछ कंडीशंस हैं, पहले कंडीशन देख लेते हैं। यदि delta not equal to zero तो समीकरण निकाय संगत होता है तथा निकाय का हल अद्वितीय होता है। और ऐसी स्थिति में हम कैसे मान ज्ञात कर सकते हैं, x बराबर delta one upon delta, y बराबर डेल्टा टू अपॉन डेल्टा और z बराबर डेल्टा थ्री अपॉन डेल्टा, जहां delta not equal to zero होता है। केस टू, यदि डेल्टा इक्वल टू जीरो और डेल्टा वन, डेल्टा टू तथा डेल्टा थ्री में से कम से कम एक अशून्य हो तो समीकरण निकाय असंगत होता है, अर्थात उसका कोई भी हल नहीं होता है। इस दुनिया में x, y और z का ऐसा कोई मान नहीं होगा जो तीनों समीकरणों को एक साथ संतुष्ट कर सके। फिर आता है केस थ्री, यदि डेल्टा बराबर जीरो और डेल्टा वन भी जीरो हो जाए, डेल्टा टू भी जीरो हो जाए और डेल्टा थ्री भी जीरो हो जाए, ऐसी स्थिति में समीकरण निकाय संगत या असंगत हो सकता है। यदि यह संगत है तो इसके अनंत हल होंगे। क्लियर? फिर देखते हैं इससे संबंधित एक प्रश्न है जो राजस्थान बोर्ड 2018 में पूछा गया है। क्रैमर के नियम का प्रयोग करके निम्नलिखित समीकरण निकाय को हल कीजिए। अब आप कहें क्रैमर का नियम क्या है, जो हमने ये पढ़ा है सारणिकों की सहायता से एक्स वाई जेड के मान निकालने, इसे क्रैमर का नियम भी कहते हैं। अब कैसे हल करें, वही अपनी टेक्निक। सबसे पहले क्या ज्ञात करेंगे, डेल्टा, फिर डेल्टा वन, फिर डेल्टा टू, क्योंकि यहां पर दो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई। शुरुआत करते हैं फटाफट। सबसे पहले डेल्टा ज्ञात करते हैं। डेल्टा हमें क्या मिलने वाला है, पांच माइनस चार एक और तीन। डेल्टा का मान कितना आया, डेल्टा बराबर पंद्रह प्लस चार बराबर उन्नीस। फिर मैं डेल्टा वन ज्ञात करता हूं।
डेल्टा वन बराबर डेल्टा वन के लिए क्या करेंगे, जो पहला स्तंभ है उसको रिप्लेस कर देंगे सात और नौ से, तो क्या मिल जाएगा मुझे सात नौ माइनस चार तीन। इसको हल करें तो क्या मिल रहा है इक्कीस प्लस छत्तीस, तो डेल्टा वन बराबर सत्तावन। अब ज्ञात करते हैं डेल्टा टू। डेल्टा टू बराबर हमें क्या करना है, जो दूसरा स्तंभ है उसके स्थान पर अचर रख देंगे तो क्या मिलने वाला है मुझे पांच एक, और दूसरे स्तंभ की जगह अचर रख देंगे सात नौ। इसको हल करते हैं तो डेल्टा टू बराबर पैंतालीस माइनस सात अड़तीस। मुझे डेल्टा वन भी प्राप्त हो गया, डेल्टा टू भी प्राप्त हो गया। अब एक्स और वाई के मान ज्ञात करने हैं, गौर से देखते जाएं। यहां मैं लिखता हूं x बराबर डेल्टा वन बटा डेल्टा और यहां पर y बराबर डेल्टा टू बटा डेल्टा। सबसे पहली बात जो ऑब्जर्व करने की होती है, डेल्टा का मान आते ही हमारे पास एक स्थिति क्लियर हो गई, चूंकि delta not equal to zero है अतः समीकरण निकाय संगत होगा और इसके अद्वितीय हल होंगे। ये लाइन लिखनी आवश्यक है। तो यहां पर हमें लिखना पड़ेगा delta not equal to zero, अतः समीकरण निकाय संगत है और इसके अद्वितीय हल होंगे, ये लिखना आवश्यक है। फिर यहां पर हम जो अद्वितीय हल है वो ज्ञात कर लेते हैं। तो x बराबर, अब डेल्टा वन का मान कितना है मेरे पास में सत्तावन बटा उन्नीस, तो x बराबर आ गया तीन। इसी प्रकार से y का मान ज्ञात करना चाहूंगा तो y बराबर डेल्टा टू का मान आया अड़तीस बटा उन्नीस, तो y बराबर आ गया दो। X का मान आया तीन और y का मान आ गया दो। अब कोई मिस्टेक तो नहीं हुई, ये भी जांच करके देख लेते हैं। जो समीकरण निकाय दिए हैं उनमें मान रख के देखते हैं, यदि वो संतुष्ट करते हैं तो हमारा जवाब सही है। मैं x की जगह रख देता हूं तीन और y की जगह दो, पांच तीन पंद्रह माइनस आठ बराबर सात, तीन प्लस छह, भाई यहां पर हो गया तीन प्लस छह नौ, नौ बराबर नौ। सिद्ध हो गया हमारा जो जवाब है वो बिल्कुल सही है। ये हमने किया राजस्थान बोर्ड 2018 का प्रश्न। इसी प्रकार से हम अगला पार्ट देखते हैं।
मैट्रिक्स और सारणिक में अंतर। सबसे पहली बात, हमने मैट्रिक्स भी पढ़ लिया, सारणिक भी पढ़ लिया, तो दोनों में अंतर क्या है देखते हैं। मैट्रिक्स किसी भी क्रम का हो सकता है, जबकि सारणिक सदैव वर्गाकार होता है। मैट्रिक्स में यह संख्याओं का एक सुव्यवस्थित रूप है, इसको हल नहीं कर सकते, जबकि सारणिक को हम हल कर सकते हैं और इसका एक निश्चित मान होता है। इसको बड़े कोष्ठक या छोटे कोष्ठक में लिखते हैं, जबकि सारणिक में अवयवों को दो ऊर्ध्वाधर रेखाओं के बीच लिखते हैं। मैट्रिक्स में यदि मैं पंक्तियों और स्तंभों को परस्पर बदल दूं तो मुझे एक नया मैट्रिक्स परिवर्त आव्यूह प्राप्त होता है, जबकि सारणिक में यदि मैं पंक्तियों और स्तंभों को परस्पर बदल दूं तो भी निशान में कोई परिवर्तन नहीं होता, मान में भी कोई परिवर्तन नहीं होता। यह हो गया मैट्रिक्स और सारणिक में अंतर। फिर आता है सारणिक के गुणधर्म। अब यहां से बहुत ही महत्वपूर्ण भाग स्टार्ट होने जा रहा है, जहां स्टूडेंट्स को जनरली प्रॉब्लम्स आती हैं। स्टूडेंट्स को यहां पर प्रैक्टिस की बहुत सख्त आवश्यकता है और इस पार्ट को मैं बड़े आसान तरीके से रिप्रेजेंट करूंगा। जो कई स्टूडेंट्स को डिफिकल्ट लगता है उनको भी आसान लगने लगेगा, ऐसा मेरा प्रयास रहेगा। आप भी पूरा सहयोग करें, अच्छे से समझने का प्रयास करें। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि सर मैट्रिक्स है, उसके संगत सारणिक है और सारणिक को मैं हल कर रहा हूं, आराम से अभी तक हल करते आए हूं, तो गुणधर्म पढ़ने की क्या जरूरत है। कई बार क्वेश्चन बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो हम सारणिकों के गुणधर्मों की सहायता से उसको सरल रूप में तोड़ देते हैं, फिर उसे हल करके उसका मान ज्ञात कर लेते हैं या जो सिद्ध करना होता है उसे हम सिद्ध कर लेते हैं। हम वन बाय वन पहले सभी प्रॉपर्टीज का अध्ययन करते हैं, फिर उन प्रॉपर्टीज को अप्लाई कैसे करना है वो भी डिस्कस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं one by one. Property number one, पंक्तियों और स्तंभों को परस्पर बदलने पर भी सारणिक के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। एक उदाहरण की सहायता से समझ लेते हैं। ए बराबर तीन चार दो पांच दिया हुआ है, ये एक वर्ग मैट्रिक्स है, तो इसके संगत सारणिक होगा और उस सारणिक को हल करते हैं तो उसका मान कितना आएगा, पंद्रह माइनस आठ बराबर सात। इसी प्रकार ए ट्रांसपोज, मैंने पंक्तियों और स्तंभों को परस्पर बदला तो मुझे परिवर्त मैट्रिक्स मिला, और परिवर्त मैट्रिक्स का यदि मैं सारणिक हल करता हूं तो हल करूंगा तो पांच तीन पंद्रह माइनस आठ सात मिल रहा है, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। निष्कर्ष क्या निकला, सारणिक ए बराबर सारणिक ए ट्रांसपोज।
सारणिक ए और सारणिक ए ट्रांसपोज में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा। गुणधर्म नंबर दो, सारणिक में यदि किसी पंक्ति या स्तंभ के समस्त अवयव शून्य हैं तो सारणिक का मान शून्य होता है, हमें उसे आगे हल करने की जरूरत नहीं है। एक एग्जांपल और देख लें, जैसे यहाँ पे आगे zero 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 two four nine one six eight, इसको हल करने की जरूरत नहीं है, इसका मान क्या होगा? जीरो। क्लियर? फिर डिस्कस करते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। सारणिक को किसी अचर संख्या से गुणा करने पर उसका गुणन किसी विशिष्ट पंक्ति या विशिष्ट स्तंभ से हो जाता है। जैसे मुझे एक सारणिक दिया है ए बराबर तीन आठ दो चार, मैं एक के ज्ञात करना चाह रहा हूं तो इसका गुणन पहली पंक्ति से कर दिया थ्री के एट के टू फोर, या कोई के नहीं सर मैं तो इसको दूसरे स्तंभ से गुणा करूंगा, दूसरे स्तंभ से गुणा कर दीजिए। ये मान और ये मान दोनों समान हैं, कोई परिवर्तन नहीं है। इसी प्रकार से अगर मैं किसी पंक्ति या स्तंभ से कोई अवयव कॉमन लेना चाह रहा हूं, उभयनिष्ठ लेना चाह रहा हूं, तो भी मैं ले सकता हूं। सारणिक में यदि कोई दो पंक्तियां या स्तंभ समान हैं तो सारणिक का मान शून्य होता है। एक उदाहरण से समझते हैं, तीन सात आठ दो चार नौ तीन सात आठ, इसको फटाक से सॉल्व करने मत बैठ जाना। यहां साफ दिख रहा है जो पहली पंक्ति वो तीसरी पंक्ति के समान है, पहली पंक्ति तीसरी पंक्ति समान है तो सारणिक का मान शून्य होगा। नेक्स्ट पार्ट आता है, किन्हीं दो आसन्न पंक्तियों या स्तंभों को परस्पर बदल दें तो सारणिक का चिन्ह बदल जाता है। जैसे यहां पर एक उदाहरण दिया है पांच सात आठ तीन दो छह नौ चार एक, यहां पर पहली और दूसरी पंक्ति को हमने आपस में बदल दिया, R one interchange by R two, तो चिन्ह बदल गया। अब अगर मैं किन्हीं दो स्तंभों को भी साथ ही साथ बदल दूं तो भी इसका चिन्ह बदल जाएगा, माइनस से प्लस हो जाएगा। जितनी बार ऑपरेशन लगाऊंगा उतनी बार इसके चिन्ह बदलते जाएंगे। फिर अगली प्रॉपर्टी को ध्यान से देखें, सारणिक की किसी पंक्ति या स्तंभ का प्रत्येक अवयव यदि दो अवयवों का योग है तो उस सारणिक को हम उसी कोटि के दो सारणिकों के योग के रूप में लिख सकते हैं। क्या मतलब है, हम उदाहरण की सहायता से समझते हैं। हमें एक सारणिक दिया है जिसका पहला स्तंभ three plus K five plus L seven plus M है, four six nine one two eight है। इसको मैं इसी कोटि के दो सारणिकों के योग के रूप में लिख सकता हूं। मीन्स यहाँ क्या हो गया, थ्री फाइव सेवन और ये दो स्तंभ एज इट इज आ जाएंगे। फिर अगला वे कौन, के एल एम, तो हमने लिख दिया K L M four six nine one two eight. तो ये जो सारणिक था इसको इसी कोटि के दो सारणिकों के योग के रूप में लिख सकते हैं।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी आती है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी, इसलिए यहां कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। निम्न संक्रियाएं लगाने पर भी सारणिक के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। मैं उदाहरण देख के आपको अच्छे समझाता हूं। इसे हम मैजिकल प्रॉपर्टी भी कहते हैं। देखें गौर से, R1 as R1 plus R2। देखें एक उदाहरण की सहायता से, three two four five one six nine minus two seven. हमें एक सारणिक दिया हुआ है, मान लिया इस सारणिक को मैंने हल किया और इसका मान है x, कोई भी संख्या x है। अगर मैं इसमें गुणधर्म लगाता हूं, R1 में चेंज किया R1 plus R2, तो नया मैट्रिक्स, नया सारणिक मुझे क्या मिलेगा, R1 plus R2, तीन प्लस पांच आठ, दो और एक तीन, छह और चार दस, पांच एक छह नौ माइनस दो सात। हमने पहले पंक्ति में दूसरे पंक्ति को जोड़ दिया, तीन और पांच आठ, दो और एक तीन, चार और छह दस, ये मुझे नया सारणिक मिल गया। ऐसा करने पर भी इस सारणिक का मान भी x ही प्राप्त होगा, कोई चेंज नहीं होगा। ये गुणधर्म हम क्यों लगाते हैं? ताकि हम किसी भी डिफिकल्ट लंबे प्रश्न को आसानी में तोड़ दें और उसको हल कर सकें। ऑपरेशंस लगाने में क्या ध्यान रखना है? मैक्सिमम जीरो लाना है, उसको सरलीकरण करना है, सरल रूप में तोड़ना है। अब जैसे मैं और ऑपरेशंस लगाना चाहूं, मान लिया लगाता हूं C1 as C1 minus five times of C2। इसका मतलब क्या हुआ, पहले स्तंभ में से घटाना है, किसको, C2 को पांच से गुणा करके पहले स्तंभ में से घटा दीजिए। मैं किसी भी पंक्ति को किसी अचर संख्या से गुणा करके किसी अन्य पंक्ति में जोड़ सकता हूं या अन्य पंक्ति में से घटा सकता हूं। इसी प्रकार स्तंभ में भी ऐसा ही है, मैंने पहले स्तंभ में से घटाया, किसको किया, दूसरे स्तंभ को पांच से गुणा करके पहले स्तंभ में से घटा दिया। अब ये ऑपरेशन लगाने के बाद भी जो नया सारणिक मिलेगा उसको मैं हल करता हूं तो उसका मान भी वही प्राप्त होगा जो ओरिजिनल सारणिक का मान है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण गुणधर्म है और ज्यादातर प्रश्नों में इसका हम प्रयोग करेंगे। अब प्रयोग कैसे करना है वहीं स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है। हम लोग इन प्रॉपर्टीज को वन बाय वन अप्लाई करते जाते हैं और क्वेश्चंस करते जाते हैं। ध्यान से समझने का प्रयास करें। जैसे ये सवाल है, अब स्टूडेंट कहता है सर प्रॉपर्टीज तो मुझे सारी याद हैं, क्वेश्चन आता है मैं उसमें लगा नहीं पाता हूं। हम मिलजुल के प्रयास करते हैं, ध्यान से देखें और किन किन चीजों को ऑब्जर्व करना है ताकि मेरे दिमाग में क्लिक हो जाए कि यहाँ पर मुझे प्रॉपर्टी नंबर वन लगानी है, यहाँ प्रॉपर्टी नंबर थ्री लगानी है, या फिर यहाँ पर ये ऑपरेशन लगाना है। ध्यान से देखें। <clears throat> X plus lambda x, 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 x plus lambda x, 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 x plus lambda. अब यहां पर क्या करना है, कोशिश ये करनी है कि मैक्सिमम जीरो लाएं। अगर जीरो डायरेक्टली नहीं आता है तो कोशिश करें कोई पार्ट कॉमन आ जाए। जैसे यहां पर मैं क्या करता हूं, लगाता हूं property C1 as C1 plus C2 plus C3। C1 में चेंज किया, क्या चेंज किया, C2 और C3 को C1 में जोड़ दिया। क्या मिलेगा मुझे, 3x plus lambda, 3x plus lambda, 3x plus lambda. हमने चेंज किसमें किया, C1 में। C2 और C3 as it is रहेंगे। X, x plus lambda, x, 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 x plus lambda. अब गौर से देखें, पहले स्तंभ से 3x plus lambda को कॉमन ले लेते हैं। 3x plus lambda common ले लिया, क्या मिला, 1 1 1 x, x plus lambda, x, और यहां x, x, x plus lambda. जैसे ही 1 1 मिला मजा आ गया, क्योंकि 1 में से 1 घटाएं तो 0 प्राप्त होता है। अब यहां पर देखें, मैं ऐसा एक ऑपरेशन लगाता हूं, R1 as R1 minus R2। पहली पंक्ति में से दूसरी पंक्ति को मैंने घटा दिया, क्या मिला, 3x plus lambda. पहली पंक्ति में से दूसरी को घटाया तो 0 minus lambda 0, 1 x plus lambda x, 1 x, x plus lambda. दो शून्य मिल गए। अब तो आसानी से हल करना है। 3x plus lambda, अब यह क्या हो जाएगा, 0 प्लस लैम्डा, इसको छुपाया, इसको छुपाया, तो x plus lambda minus x, x से x गया, 3x plus lambda multiply करेंगे लैम्डा स्क्वायर से। इस प्रकार हम किसी भी दिए गए सारणिक को सरलतापूर्वक हल कर सकते हैं। ध्यान से देखें, C1 है C1 plus C2 plus C3, ये पहला स्तंभ आ गया, हमने 3x plus lambda common लिया, 1 1 मिल गया, फिर R1 minus R2 किया और हमने इसको सिंपल तरीके से सॉल्व कर लिया। अगला पार्ट देखते हैं।
One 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 A B C A square B square C square. One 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 मिले मीन्स मजा आ गया, वन माइनस वन जीरो कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में ये पहला स्तंभ, दूसरा स्तंभ, तीसरा स्तंभ, मैं क्या करता हूं, एक स्तंभ को फिक्स कर दिया, सी थ्री को फिक्स कर दिया, तो मैं C one minus C three करता हूं। गौर से देखें, C one as C one minus C three तथा C two as C two minus C three. पहले स्तंभ में से तीसरे स्तंभ को घटाया और दूसरे में से भी तीसरे स्तंभ को घटा देता हूं, C one minus C three. अब यहां गौर से देखें, पहले में से तीसरे को घटाना है, one minus one zero, A minus C, A square minus C square. इसी प्रकार C two minus C three कर रहे हैं, zero, B minus C, B square minus C square, one C C square. अब गौर से देखें, जीरो में से सब कुछ कॉमन आता है। पहला स्तंभ है A square minus C square है, तो मैं क्या लिख सकता हूं, A minus C into A plus C. तो इस स्टेप को बढ़ा देते हैं आगे, zero A minus C, A minus C into A plus C. इसी प्रकार से यहां क्या आ जाएगा, zero B minus C, B minus C into B plus C. ये हो जाएगा वन सी सी स्क्वायर। फिर क्या करते हैं, पहले स्तंभ से ए माइनस सी को कॉमन ले लेते हैं और दूसरे स्तंभ से बी माइनस सी को कॉमन ले लेते हैं, तो A minus C, B minus C. तो यहां आपको लिखना पड़ेगा कि पहले स्तंभ से ए माइनस सी और दूसरे स्तंभ से बी माइनस सी को उभयनिष्ठ लेने पर, ऐसा परीक्षा में लिखना है। तो यहां क्या मिला, zero one A plus C, zero one B plus C, one C C square. अब तो बड़ा आसान काम है, दो जीरो मिल गए, सॉल्व कर लेते हैं। A minus C, B minus C, zero minus zero plus one, इसको छुपाया, इसको छुपाया, तो B plus C minus A minus C. Clear. अब यहां क्या मिलेगा, सी से सी कैंसिल, तो A minus C, B minus C, B minus A. हम इसको साइक्लिक ऑर्डर में भी लिख सकते हैं, चक्रीय क्रम में भी लिख सकते हैं। तो मैं यहां पे माइनस कॉमन ले लूं तो C minus A, ये हो गया b माइनस सी, ये हो गया minus of a minus b, a minus c b minus c, और हमने इसको सॉल्व किया तो b माइनस ए मिला, a minus c b minus c, और ये हो गया b माइनस ए। इसमें से मैंने माइनस कॉमन लिया तो minus of c minus a, ये हो गया b minus c minus of a minus b, minus into minus plus, final result a minus b, b minus c, c minus a. इस प्रकार हमें कितना भी कठिन प्रश्न दे दे, हम गुणधर्मों का प्रयोग करते हुए उसे आसानी से हल कर सकते हैं। पहला step C one minus C three, C two minus C three किया, फिर हमने A square minus C square को A minus C A plus C कर दिया, कॉमन ले लिया और साधारण तरीके से हल कर लिया। और प्रश्न देखते हैं। अब ये प्रश्न है, इसको भी ध्यान से समझें। मैं ये सैंपल प्रॉब्लम्स करवा रहा हूं जिनका मेन उद्देश्य आपको अलग-अलग टेक्निक सिखाना है जो बोर्ड में आए हुए प्रश्नों को हल करने में मदद करेगी। हम बोर्ड में आए हुए प्रश्न भी अटेंड करेंगे, लेकिन उनको अटेंड करने में सुविधा हो जाए, हम उनकी ट्रिक्स सीख लें, ये सैंपल प्रॉब्लम्स करवा रहा हूं। अब देखें बेटा, y plus z, y z, x, z plus x, z, और ये दिया हुआ है। हमें सिद्ध करना है फोर एक्स वाई जेड। कोशिश करनी है मैक्सिमम जीरो लाने। पहला काम क्या करता हूं, ये y प्लस जेड है, ये y है और ये z है। अगर मैं इन दोनों को जोड़ के इसमें से घटा दूं तो कम से कम एक जीरो तो मिलेगा। तो मैं ऑपरेशन लगाता हूं, R1 में चेंज करता हूं। क्या चेंज करता हूं, R1 as R1 minus R2 plus R3, R1 as R1 minus R2 plus R3। तो गौर से देखें, y प्लस जेड को y प्लस जेड में से घटाया, जीरो मिला। इन दोनों को जोड़ लिया तो x प्लस टू जेड, उसको घटाया तो माइनस टू जेड, ये मिल गया x प्लस टू वाई, घटाया तो माइनस टू वाई, बाकी एज इट इज क्योंकि उसमें कोई चेंज नहीं किया। y z प्लस x और ये हो गया y z z x plus y। यहां पर अब मेरे पास पहली पंक्ति है, पहली पंक्ति में से दो कॉमन ले लेता हूं। आपको परीक्षा में लिखना है R1 से दो कॉमन लेने पर, ये हमने दो कॉमन ले लिया।
Zero minus Z minus Y, Y Z plus X Y, Z Z X plus Y. Clear? अब ये माइनस जेड है, ये माइनस वाई है, हमें कोशिश करनी है मैक्सिमम जीरो लाने की। देखते हैं कैसे ला सकते हैं। अब यहां से मैं माइनस टू को कॉमन ले लिया तो माइनस जेड माइनस वाई आ गया। अब क्या करना है ध्यान से देखें, मुझे मैक्सिमम जीरो बनाना है, मैं कर लेता हूं R two as R two plus R one तथा R three as R three plus R one. R two में भी आर वन को जोड़ दिया और आर थ्री में भी आर वन को जोड़ दिया, तो two times of zero minus Z minus Y, फिर यहां पर क्या हो जाएगा Y, Z plus X minus Z तो एक्स जीरो, यहां पर जेड ये जीरो, एक्स प्लस वाई तो केवल एक्स बच गया। अब तो बड़ा आसान है और हम इसको अटेन कर लेते हैं। Two times zero plus Z, इसको छुपाया इसको छुपाया, Y X minus zero minus Y, फिर इस पंक्ति और स्तंभ को छुपाया तो zero minus X Z. Clear? ये हो गया two X Y Z plus X Y Z, two times of two X Y Z is equal to four X Y Z. इस प्रकार इस टिपिकल क्वेश्चन को हमने रिड्यूस कर दिया आसान पार्ट में और हम रिजल्ट तक पहुंच गए। फिर नेक्स्ट पार्ट आता है one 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 A B C B plus C C plus A A plus B. इसको सॉल्व करना है तो क्या करें, यहां साफ दिख रहा है सी थ्री में B plus C C plus A A plus B है, कम कौन पड़ रहा है ए बी सी। अगर मैं C three plus C two कर देता हूं, ध्यान से देखें, सी थ्री में चेंज किया C three plus C one, one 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 A B C, ये हो गया A plus B plus C. यहां पर भी A plus B plus C, A plus B plus C. अब क्या करें, मैं यहां पर कॉमन ले लेता हूं C3 से A plus B plus C, बाहर कॉमन ले लेते हैं तो A plus B plus C common आ गया। तो यहां क्या मिलेगा, one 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 A B C one one one. यहां पर दो स्तंभ समान हो गए तो रिजल्ट जीरो। C1 बराबर C3, तो रिजल्ट क्या हो जाएगा, जीरो। यही देखना है कि किसी भी ढंग से उसको आसान तरीके में रिड्यूस कर दें गुणधर्मों का प्रयोग करते हुए। ये सभी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब अगला पार्ट है RBSE 2019 का सवाल करने में। साथियों, साथ साथ आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर करते जाएं, मेरा भी जोश बढ़ता जाएगा। अब है one plus A B C, A one plus B C, A B one plus C. इस तरह का प्रश्न हमारी बुक में भी दिया हुआ है, लेकिन उसमें अलग प्रूव किया गया है। ये थोड़ा सा अलग पार्ट है, इसको ध्यान से समझने का प्रयास करें। मुझे सिद्ध करना है one plus A plus B plus C. क्या करेंगे देखें। सबसे पहले one plus A plus B plus C कैसे आ सकता है, ये पहला स्तंभ है। अगर मैं दूसरे और तीसरे स्तंभ को इसमें जोड़ देता हूं तो पहला स्टेप लेता हूं C one as C one plus C two plus C three. पहले स्तंभ में दूसरे और तीसरे को जोड़ दिया तो one plus A plus B plus C, one plus A plus B plus C, one plus A plus B plus C. पहले स्तंभ में दूसरे और तीसरे को जोड़ दिया, क्या बचा, B, one plus B, B, C, C, one plus C. अब क्या करेंगे हम, one plus A plus B plus C को कॉमन ले लेते हैं सी वन से, one plus A plus B plus C common ले लिया, तो यहां क्या बचा, वन वन वन, क्लियर। अब यहां पर B, one plus B, B, C, C, one plus C, ये वन बी सी वन ये मिल गया। अब क्या करें, जीरो लाने हैं, एक को फिक्स कर देते हैं। अगर मैं यहां पर सिंपल सा स्टेप कर दूं, R one as R one minus R two. पहली पंक्ति में से दूसरी पंक्ति को घटा देता हूं, one plus A plus B plus C. पहली पंक्ति में से दूसरी को घटाने पर मुझे क्या मिलेगा? Zero. B minus one minus B, minus one बच जाएगा। B minus one minus B, B से बी गया तो माइनस वन, और सी माइनस सी जीरो, और किसी में कोई परिवर्तन नहीं होगा। One, one plus B C, one B one plus C, दो जीरो मिल गए, मजा आ गया। अब तो फटाक से कैलकुलेशन कर लेते हैं। One plus A plus B plus C, zero plus one, इसको छुपाया, इसको छुपाया, तो one plus C, one plus C minus C plus zero. Zero को किसी भी संख्या से गुणा करेंगे जीरो ही मिलना है। यहाँ plus one, one plus C minus C, C से सी कैंसिल, तो one plus A plus B plus C. इस प्रकार से जो हमें आर एच एस पार्ट सिद्ध करना था हमने अच्छे से सिद्ध कर दिया। ये आ गए तीन नंबर हमारी जेब में। क्लियर? अच्छे से आप मेहनत करें और बिंदास होकर अटेंड करें, सिद्ध अवश्य होगा, हम आसानी से नंबर ला सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट राजस्थान बोर्ड 2018 में आया हुआ सवाल है। मिलजुल के अटेंड करते हैं, आप भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करें और सोचें कि अगला स्टेप क्या लगा सकते हैं। X plus four, two x, two x, और मुझे यहां पर क्या चाहिए, फाइव एक्स प्लस फोर दिख रहा है सामने, इन दोनों को जोड़ लूं, दो और दो चार एक्स प्लस एक्स, पांच एक्स प्लस चार। तो आइडिया क्या लग गया, C one S, C one plus, C two plus, C three. पहले स्तंभ में दूसरे और तीसरे को जोड़ लेता हूं। सी वन में change, C one plus C two plus C three. पहले स्तंभ में दूसरे तीसरे को जोड़ लिया तो क्या मिला, पांच एक्स प्लस चार, पांच एक्स प्लस चार। मैंने C one S, C one plus C two plus C three किया, इन सभी को पहले स्तंभ में जोड़ा तो पांच एक्स प्लस चार मिल गया। बाकी में कोई परिवर्तन नहीं है, उनको एज इट इज लिख देना है। तो two x, x plus four, टू एक्स। बेटा लिखने में सावधानी रहे, जल्दबाजी में हम गलत लिख देते हैं, फिर कैलकुलेशन गलत हो जाती है। Two x two x x plus four, two x two x x plus four. अब पहले स्तंभ से सी वन कॉमन ले लेते हैं, ऐसा परीक्षा में लिखना है। तो five x plus four common ले लिया, one one one, clear, two x x plus four. यहां पर ये करने के बाद यहां पर बच गया टू एक्स, ये two x two x x plus four. अब गौर से देखते जाएं, ये पहली पंक्ति है, ये दूसरी पंक्ति है। R one minus R two कर दूं तो एक जीरो मिल जाएगा और यहां से दूसरा जीरो मिल जाएगा। तो ऑपरेशन लगाते हैं R one as R one minus R two, तो फाइव एक्स प्लस फोर बाहर पड़ा है, अंदर क्या हो जाएगा R one minus R two तो जीरो, आर वन तो two x minus x minus four, तो two x minus x minus four means x minus four, two x minus two x zero, one x plus four two x, one two x x plus four. Clear. अब देखें फाइव एक्स प्लस फोर है, दो जीरो मिल गए, सीधा सॉल्व कर लेते हैं। Five x plus four zero minus of x minus four, इसको छुपाया इसको छुपाया, तो क्या मिल जाएगा x plus four minus two x. अब फोर माइनस एक्स बच जाएगा, तो फाइव एक्स प्लस फोर, ये minus of x minus four है तो यहां पर लिख देता हूं minus of x minus four, और ये वाला x plus four minus two x है तो क्या बच जाएगा यहां पर फोर माइनस एक्स, तो फाइव एक्स प्लस फोर। ये वाला minus of x minus four है और ये फोर माइनस एक्स है, उसमें भी माइनस कॉमन ले लेते हैं क्योंकि हमें एक्स माइनस फोर सिद्ध करना है, तो क्या हो जाएगा ये एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर। क्लियर। इस ढंग से हमने 2018 का प्रश्न भी अटेंड कर लिया। अगला पार्ट देखते हैं। <clears throat> 2017 में आया हुआ प्रश्न देखें ध्यान से, 2016 में आया हुआ प्रश्न, सिद्ध कीजिए A B C A square B square C square और ये वाला पार्ट ये सिद्ध करना है। अब यहां गौर से देखें, ये हमें दिया हुआ है A B C A square B square C square, ये दिया हुआ है। मैंने क्या किया, C one S C one plus C two plus C three कर दिया, तो A plus B plus C, B plus C plus A, C plus A plus B, A square B square C square, B plus C, C plus A plus B. अब यहां पर पहले स्तंभ से कॉमन ले लिया A plus B plus C, तो क्या बच गया one one one, A square B square C square, B plus C, C plus A आ गया। यहां से कॉमन लिया तो ये पार्ट आ गया। अब देखें हम क्या अप्लाई करते हैं। यहां पर आर वन में से आर थ्री को घटाया, पहली पंक्ति में से तीसरी पंक्ति को घटाया, are to में से भी आर थ्री को घटाया, तो हमें दो शून्य प्राप्त हो जाएंगे। देखिए गौर से, R one minus R three किया तो zero, A square minus C square और B plus C minus A minus B, तो बी से बी चला जाएगा, सी माइनस ए बच गया। यहाँ पर are to में से आर थ्री को घटाया तो one minus one zero, B square minus C square, C plus A minus A, तो ये हो गया सी माइनस बी, और one C square A plus B as it is रहेगा। यहां तक आपको बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब इसका जो अगला पार्ट है वो ध्यान से देखने का प्रयास करें। R one minus R three किया तो ये पार्ट आ गया। जीरो में से सब कुछ कॉमन आता है, ये A square minus C square है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, A plus C into A minus C. तो इसके आगे का पार्ट मैं अटेंड कर रहा हूं, ध्यान से समझने का प्रयास करें। यहां लिख देता हूं A plus B plus C, मैंने लिख दिया A plus B plus C, zero, A square minus C square है, A plus C into A minus C, ये हो गया C minus A, zero, B plus C into B minus C, ये हो गया C minus B, one, C square A plus B. यहां तक कोई तकलीफ नहीं। अब मैं क्या करता हूं, A plus B plus C दिया हुआ है, ए माइनस सी को कॉमन ले लूं आर वन से, पहली पंक्ति से आर वन से कॉमन ले रहा हूं ए माइनस सी, और are to से कॉमन ले लेता हूं बी माइनस सी, तो A plus B plus C, R one से कॉमन लिया ए माइनस सी तो ए माइनस सी लिख दिया, are to से कॉमन लिया बी माइनस सी तो बी माइनस सी लिख दिया। अब यहां क्या बचा, जीरो जीरो वन, यहां से ए माइनस सी कॉमन लिया तो क्या बच गया, ए प्लस सी, यहां से c माइनस ए था और मैंने a माइनस सी कॉमन लिया है, तो माइनस कॉमन, तो माइनस आ जाएगा, ये वाला हो जाएगा b प्लस सी, ये c माइनस बी है तो minus of b minus c, तो minus one, one c square a plus b आ गया। अब तो साधारण सा सारणीक है, हल कर लेते हैं। यहां हम इसका प्रसार C1 के सापेक्ष कर लेते हैं, तो a plus B plus C, ये हो गया a minus C B minus C. यहां क्या हो जाएगा, C1 के सापेक्ष प्रसार कर रहा हूं, 0 माइनस 0 प्लस 1। इस स्तंभ और इस पंक्ति को छुपाएंगे तो क्या पाएंगे, minus A minus C plus B plus C, C से सी कैंसिल, तो A plus B plus C, यहां मिला A minus C B minus C, और यहां क्या मिलेगा, बी माइनस ए। चक्रीय क्रम में लिखने के लिए मैं माइनस कॉमन ले लेता हूं, तो A plus B plus C, यहां पर minus of C minus A B minus C, और यहां लिख दूं minus of A minus B, minus minus plus, तो A plus B plus C, A minus B, B minus C, C minus A. यही हमें सिद्ध करना था। 2018 से पहले जो पेपर पैटर्न था उसमें ये 5 नंबर का प्रश्न आता था, तो वहां पर यह सवाल था और हमने उसको अटेंड कर लिया। अब यह है राजस्थान बोर्ड 2015 में आया हुआ सवाल, ये भी इसी पैटर्न का है। अब आप खुद आइडिया दें कैसे करें। ये a plus B plus two C है, तो मैं और मुझे सिद्ध करना है 2 times of a plus B plus C का होल क्यूब। पहली पंक्ति में दूसरी और तीसरी को जोड़ देते हैं। अभी तक हमने जितने भी प्रश्न किए हैं, बोर्ड में आए हुए प्रश्न जितने भी हैं, सबकी प्रकृति लगभग समान है, और जो सैंपल प्रॉब्लम्स हैं उनमें मैंने आपको आइडिया दे दिया था कि ये ये टेक्निक्स हम लगा सकते हैं जिनसे बोर्ड में आए हुए प्रश्न हमारे लिए बड़े आसान हो गए। देखें ध्यान से, R one S R one plus R two plus R three, R one S R one plus R two plus R three, means पहली पंक्ति में दूसरी और तीसरी को जोड़ देना है, तो हमें क्या मिल जाएगा, 2 टाइम्स A plus B plus C. यहां पर भी क्या मिल जाएगा, two times A plus B plus C, और यहां पर भी two times A plus B plus C. अब हम क्या करते हैं, पहली पंक्ति में से कॉमन ले लेंगे, बाकी सारा पार्ट एज it is लिख देते हैं, A B plus C plus two A, और यहां आगे A B B C plus A plus two B. ध्यान से समझने का प्रयास करें। अब हम कॉमन क्या ले सकते हैं उस पर ध्यान देते हैं। ये पहली पंक्ति है, इससे हम two times of A plus B plus C को कॉमन ले लेते हैं। परीक्षा में लिखना है आर वन से A two times of A plus B plus C common लेने पर, तो ये हमने कॉमन ले लिया two times of A plus B plus C. तो हमें क्या प्राप्त होगा, देखें ध्यान से, वन वन वन, बाकी as it is, A B, B plus C plus two A B, यहां मिल जाएगा ए, ये one A C plus A plus two B, one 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 है। अब देखिए हमें मैक्सिमम जीरो लाना है। अगर मैं आ, ये पहला स्तंभ सी वन है, सी वन में से सी थ्री को घटा देता हूं तो one minus one zero, A minus A zero. तो ऑपरेशन क्या लगा दें हम, C one as C one minus C three. ऐसा करने पर क्या प्राप्त होता है, two times of A plus B plus C तो बाहर पड़ा रहेगा, और C one minus C three कर रहे हैं तो पहले स्तंभ में से इसको घटाया तो यहां मिल गया zero, A minus A zero, B minus C minus A minus two B, तो minus of A plus B plus C, बाकी सभी एज it is. तो हम क्या कर लें, जो भी बाकी दिया हुआ पार्ट है उसको लिख लेते हैं। क्या क्या बचा, one B plus C plus two A और B, one A C plus A plus two B, ये हमें प्राप्त हो गया। अब गौर से देखें, जो पहला स्तंभ है उससे minus of A plus B plus C common ले सकते हैं, या मैं A plus B plus C को कॉमन ले लेता हूं। जब मैं इससे कॉमन लूंगा तो मुझे क्या प्राप्त होगा, देखें गौर से। A plus B plus C को मैंने कॉमन लिया, तो मेरे पास बच जाएगा two times of A plus B plus C का होल स्क्वायर, और यहां बचा zero zero minus one, one B plus C plus two A B, one A C plus A plus two B. अब तो बड़ा आसान काम है, मैं पहले स्तंभ के सापेक्ष प्रसार कर देता हूं। तो two times of A plus B plus C का whole square, zero minus zero minus one. अब इसको छुपाया, इसको छुपाया, तो A minus B minus C minus two A, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का आ जाएगा, तो two times of A plus B plus C का होल क्यूब आ गया। इस प्रकार से जो हमें सिद्ध करना था वो हमने सिद्ध कर लिया। ये पार्ट ऐसा ही है, इसमें हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तभी मज़ेदारी आएगी। मेरे ख्याल से सभी को बात समझ में आ गई होगी। Thank you very much.